Ajinkya Rahane भारतीय पुरुष क्रिकेट टीम में एक बल्लेबाज की भूमिका निभाते हैं। इन्होंने अगस्त 2011 से भारत के लिए अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर क्रिकेट खेलना शुरू किया। तो आइए जानते हैं Ajinkya Rahane के बारे में इनके जीवन परिचय के साथ। Ajinkya Rahane का जन्म 6 जून 1988 अहमदनगर, महाराष्ट्र, भारत में हुआ। इनके पिता का नाम बाबूराव रहाणे और इनके माता का नाम सुजाता रहाणे है और इनके भाई का नाम शशांक रहाणे और इनकी बहन का नाम अपूर्वा रहाणे है और इनकी पत्नी का नाम राधिका धोपावकर और इनकी बेटी का नाम आर्या रहाणे है। वर्तमान में जो इनका गृह निवास यानी घर है वो है अहमदनगर, महाराष्ट्र, भारत। जाति और धर्म से Ajinkya Rahane एक भारतीय यानी एक इंडियन है। Ajinkya Rahane दाएं हाथ के बैटर यानी बल्लेबाज हैं और दाएं हाथ के बॉलर यानी गेंदबाज हैं। टीम में इनकी मुख्य भूमिका एक बैटर यानी एक बल्लेबाजी की है और इनकी जर्सी नंबर यानी इनका शर्ट नंबर है 27। Ajinkya Rahane की कैप नंबर यानी इनका देश के लिए अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पदार्पण नंबर T20I में इनकी कैप नंबर है 39। इन्होंने अपना पहला T20 international match 31 अगस्त 2011 को इंग्लैंड के खिलाफ खेला और वनडे में इनकी कैप नंबर है 191। इन्होंने अपना पहला वनडे इंटरनेशनल मैच 3 सितंबर 2011 को ये भी इंग्लैंड के खिलाफ खेला और टेस्ट में इनकी कैप नंबर है 278। इन्होंने अपना पहला टेस्ट इंटरनेशनल मैच 22 मार्च 2013 को ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ खेला। और Ajinkya Rahane डोमेस्टिक लेवल यानी घरेलू स्तर पर 2007 से मुंबई टीम से और 2008 से IPL यानी इंडियन प्रीमियर लीग से खेलते हैं। मात्र 7 साल की उम्र में Ajinkya Rahane को इनके पिता मधुकर रहाणे इन्हें डोंबिवली में एक छोटे से कोचिंग कैंप में ले गए और 17 साल की उम्र में इन्होंने प्रवीण आमरे से कोचिंग ली और Ajinkya Rahane 19 साल की उम्र में मुंबई के लिए कराची अर्बन के खिलाफ सितंबर 2007 में प्रथम श्रेणी क्रिकेट में पदार्पण किया और अपने डेब्यू मैच में 143 रन बनाए। Ajinkya Rahane ने मार्च 2007 में विजय हजारे ट्रॉफी के लिए दिल्ली के खिलाफ मुंबई के लिए लिस्ट ए में पदार्पण किया और 61 रन का योगदान दिया। Ajinkya Rahane ने अपने दूसरे रणजी सत्र 2008-2009 में 1089 रन के साथ मुंबई को 38वीं जीत दिलाई और 2010 में मुंबई के लिए हैदराबाद के खिलाफ not out 265 run बनाए। रहाणे ने 3 अलग अलग सत्रों में 1000 रनों को पार किया और 2011 के ईरानी ट्रॉफी मैच में राजस्थान के खिलाफ 152 रन बनाए। सितंबर 2018 में रहाणे को 2018-2019 के विजय हजारे ट्रॉफी टूर्नामेंट के लिए मुंबई का कप्तान बनाया गया और अक्टूबर 2018 में इन्हें 18-19 देवधर ट्रॉफी के लिए भारत सी टीम का भी कप्तान बनाया गया, जिसमें इन्होंने टीम को फाइनल तक पहुंचाया और 144 रन नाबाद की महत्वपूर्ण पारी खेलकर खिताब जीता। Ajinkya Rahane को 2012 में आईपीएल टीम राजस्थान रॉयल्स ने खरीदा और किंग्स 11 पंजाब के खिलाफ अपने पहले गेम में मैच जिताने वाले 98 रन बनाए और इसके बाद रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर के खिलाफ नाबाद 103 रन बनाए। 2012 में आईपीएल में रहाणे शतक लगाने वाले पहले बल्लेबाज बने और राजस्थान रॉयल्स के लिए सबसे अधिक रन बनाने वाले खिलाड़ी बने। और Ajinkya Rahane 2016 और 2017 सीजन में राइजिंग पुणे सुपर जायंट के लिए खेले और 2016 सीजन में सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले खिलाड़ी थे। और 2018 में Ajinkya Rahane को राजस्थान रॉयल्स ने वापस अपनी टीम में लिया और 2019 सीजन में दिल्ली कैपिटल्स के खिलाफ शतक लगाया और उस सीजन में राजस्थान रॉयल्स के लिए सबसे अधिक रन बनाने वाले खिलाड़ी बने। और फिर फरवरी 2022 में इन्हें इंडियन प्रीमियर लीग टूर्नामेंट की नीलामी में कोलकाता नाइट राइडर्स द्वारा खरीदा गया। Ajinkya Rahane ने 22 मार्च 2013 को दिल्ली के फिरोजा कोटला स्टेडियम में बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ टेस्ट क्रिकेट में पदार्पण किया और Ajinkya Rahane को 2013-2014 भारत के दक्षिण अफ्रीका दौरे के लिए टीम में शामिल किया गया। इस सीजन में इन्होंने 209 रन बनाए। Ajinkya Rahane ने अपना पहला टेस्ट शतक न्यूजीलैंड के खिलाफ 15 फरवरी 2014 को बनाया, जिसमें इन्होंने 118 रन बनाए। इस सीरीज में इन्होंने एक शतक और दो अर्धशतक के साथ टेस्ट में 299 रन बनाए। Ajinkya Rahane 2014-2015 में ऑस्ट्रेलिया में बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी में खेले और मेलबर्न में तीसरे मैच में रहाणे ने अपना तीसरा टेस्ट शतक बनाया। और 2015 के श्रीलंका दौरे के पहले टेस्ट में रहाणे ने एक टेस्ट मैच में 8 कैच के साथ सर्वाधिक कैच लेने का विश्व रिकॉर्ड बनाया। और दूसरे टेस्ट में इन्होंने भारत की दूसरी पारी में 126 रन बनाकर अपना चौथा टेस्ट शतक बनाया और भारत को जीत दिलाई, जिससे Ajinkya Rahane ICC player ranking में अपने करियर की सर्वश्रेष्ठ 20वीं रैंकिंग पर पहुंचे। और 16 अगस्त 2016 को रहाणे ने अपने करियर की सर्वश्रेष्ठ टेस्ट बल्लेबाजों के रैंकिंग नंबर 8 हासिल की। और 25 मार्च 2017 को Ajinkya Rahane भारत के 33वें टेस्ट कप्तान बने। 2019 में दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ इन्होंने पुणे में दूसरे टेस्ट में कप्तान विराट कोहली के साथ एक महत्वपूर्ण शतकीय साझेदारी करते हुए तेज अर्धशतक बनाया। और तीसरे टेस्ट में इन्होंने रोहित शर्मा के साथ 267 रन की साझेदारी के साथ 151 रन बनाकर मैच जीता। यहाँ इन्होंने टेस्ट में अपना पहला दोहरा शतक भी बनाया। फिर दिसंबर 2020 में रहाणे को विराट कोहली के स्थान पर भारत के ऑस्ट्रेलिया दौरे के अंतिम 3 मैचों के लिए भारतीय टीम का कप्तान बनाया गया, जिसमें दूसरे टेस्ट में रहाणे ने पहली पारी में 112 रन और दूसरी पारी में 27 रन नाबाद बनाए और भारत को 8 विकेट से जीत दिलाई और इन्हें मैन ऑफ the match का पुरस्कार दिया गया। Ajinkya Rahane ने 2013-2014 एशिया कप में अपना दूसरा एक दिवसीय अर्धशतक बनाया और सितंबर 2014 में इंग्लैंड के खिलाफ और नवंबर 2014 में श्रीलंका के खिलाफ एक एक शतक बनाया। इसके बाद आईसीसी क्रिकेट विश्व कप में रहाणे ने 8 मैचों में केवल 208 रन ही बना पाए। Ajinkya Rahane ने अगस्त 2011 में इंग्लैंड के खिलाफ T20 अंतर्राष्ट्रीय में भारत के लिए अपना अंतर्राष्ट्रीय पदार्पण किया। इन्होंने इस मैच में 49 गेंदों में 61 रन के साथ अपना अर्धशतक बनाया। Ajinkya Rahane 2014 विश्व T20 के लिए भारतीय टीम का हिस्सा थे। इन्हें ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ खेलने का मौका मिला, जहां इन्होंने 19 रन बनाए और सेमीफाइनल में 32 रन बनाकर अच्छी शुरुआत दिलाई और भारत ने मैच जीता। और जिम्बाब्वे के खिलाफ दो T20 अंतर्राष्ट्रीय मैचों में भारत की कप्तानी भी की, जहां इन्होंने 2 मैचों में 33 और 4 रन बनाए। और 2007 में सर्वश्रेष्ठ अंडर 19 क्रिकेटर के लिए MA Chidambaram trophy से सम्मानित किया गया और 2015 में सीएट भारतीय क्रिकेटर ऑफ the year का अवार्ड भी दिया गया और 2016 में अर्जुन पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया। हम Ajinkya Rahane के उनके उज्जवल भविष्य की कामना करते हैं, वो फ्यूचर में भी ऐसे क्रिकेट खेलते रहें। Thanks for watching. जय हिंद, वंदे मातरम।
यह चैनल वीडियो केवल मनोरंजन और सामान्य जानकारी के लिए बनाया गया है। इसका उद्देश्य किसी को नुकसान पहुंचाना नहीं है। हर वीडियो कड़ी मेहनत, लगन और सच्चे मन से बनाई गई है। सभी डेटा सामग्री का उपयोग यूट्यूब दिशा निर्देशों के अनुसार किया गया है। यदि किसी का मानना कि किसी भी कॉपीराइट सामग्री का अनाधिकृत तरीके से उपयोग किया गया है तो कृपया हमसे teamnationtamasha@gmail.com पर संपर्क करें। धन्यवाद।